रबड़ी फालूदा हो, kulfi falooda हो, बादाम शेक हो, मिल्क शेक हो, बनाना शेक हो, या फिर हो चुस्की या फिर बर्फ का गोला, सब में डाला जाता है ये सीरा। सब इसके बगैर हैं अधूरे, क्योंकि यही इन सबको करता है पूरा। तो ये कई कलर में बनाया जाता है, लेकिन मैं रेड कलर का बना रहा हूँ। तो इसी तरीके से आप जितने चाहें उतने फ्लेवर में बना सकते हैं। और जब गोला बनाते हैं तो सब पर बस यही रंग बिरंगी chasni डाल दी जाती है और इसी से बनता है रंग बिरंगा गोला, जो आप देखते हैं हरे कलर का, पीले कलर का, लाल कलर का, और भी न जाने कैसे कैसे कलर, कैसे कैसे फ्लेवर, सब इसी से बनाया जाता है। और इसे आप कम से कम चार पाँच महीने ईजिली चला सकते हैं, मतलब कि बिना फ्रीज के बस बना के आप रख लो और जिसमें चाहें उसमें डालो। जो भी चीज़ आपको मीठी करनी हो और थोड़ी सी कलरफुल करनी हो तो बस इसी को डाल दो। और गर्मियों में तो इसे आप बना के रख लो, जैसी शुरुआत हो गर्मियों की बना लो और पूरी सीजन चलाओ। अब देखो मैं तो kulfi falooda पे डाल रहा हूँ, तो आप जिस पे चाहे उस पर डालो। फिलहाल हम इसे बनाते हैं, बहुत ही टेस्टी बनती है। चलो बनाना शुरू करते हैं। जब भी ट्राई करना तो अपना फीडबैक देना और रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। चलो तो इसे बना लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले एक पैन लेंगे और इसमें डाल देंगे चीनी। तो चीनी हमें कितनी डालनी है? चीनी डालनी है कम से कम एक कटोरी। अच्छा, आप जितनी भी क्वांटिटी में बनाना चाहें उतनी क्वांटिटी में बना सकते हैं। अच्छा, कम से कम ये छः सात महीने चलेगा, तो ऐसी दिक्कत नहीं है कि आज बना लिया और पूरी गर्मी भर क्या करेंगे। बस आप एक बार बना लो, गर्मी भर डालो, कोई दिक्कत नहीं। तो इसीलिए आप इसे अपने हिसाब से बना सकते हैं। बाय the way, जितनी मैंने चीनी ली है उतना ही डालेंगे इसके अंदर पानी। तो पानी की क्वांटिटी और चीनी की क्वांटिटी बराबर रखनी है ताकि जो सिरप है ना वो जल्दी बन जाए। तो ध्यान रखिएगा, छोटी छोटी बातें हैं और छोटी छोटी क्वांटिटी का भी आप ध्यान रखिएगा। अब इसमें डाल देंगे केसर, क्योंकि इसको मैं थोड़ी सी केसर की खुशबू देना चाहता हूँ। अगर आप नहीं देना चाहें तो क्या कर सकते हैं, तो इसके अंदर आप इलायची पाउडर डाल सकते हैं। अगर वो भी नहीं है तो आप अपने हिसाब से गुलाब जल भी डाल सकते हैं। तो जिसकी भी आपको खुशबू चाहिए उसको आप डाल दें, या फिर कोई एसेंस वगैरह का भी यूज कर सकते हैं, बिना किसी खुशबू के भी बना सकते हैं, क्योंकि बदबू तो आएगी नहीं। तो आप अपने हिसाब से रखिएगा। केसर ऑप्शनल है, क्योंकि हर किसी का अपना बजट होता है। बाय the way हमने डाल दिया है। तो अब चीनी घुलने का करेंगे इंतजार। तो मीडियम फ्लेम पर इसे पकने देंगे। देखो थोड़ी सी चीनी घुल चुकी है, तो इसी स्टेज पर हम कलर भी डाल देंगे। आप चाहें तो बाद में डालो, चाहें तो पहले डाल दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो डाल दो इसमें कलर। तो लगभग कलर दो तीन चुटकी होगा, तो बहुत ही कम क्वांटिटी में जो कलर है ना वो डालना है, क्योंकि कलर सेहत के लिए हानिकारक होता है, तो आप जानते ही हैं। लेकिन आप डाल सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा खाएंगे तो ही हानिकारक होगा। कम कम खाएंगे और मेहनत करेंगे, कोई भी चीज़ नुकसानदायक नहीं होती है। और वैसे भी हम जो भी चीज़ बाज़ार से ख़रीदते हैं उसमें फूड कलर का बहुत यूज होता है, तो इसीलिए मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ। अब इन सभी को हमने अच्छी तरीके से मिला लिया है। तो बस अब इसकी बनाएंगे हम chasni. तो chasni हमें रखनी है रसगुल्ले से थोड़ी सी ज़्यादा हार्ड, यानी कि पकी हुई, क्योंकि इसे हमें चलाना है छः से सात महीने, तो अच्छी तरीके से पकी तो होनी ही चाहिए। तो आप पका लो अच्छी तरीके से। तो लगभग पाँच मिनट इसे हम और पकाएंगे। लगभग पाँच मिनट हो चुका है। अच्छा, एक बार हम चेक कर लेते हैं। अभी देखो ये हाथों में सिर्फ चिपक रही है, लेकिन बहुत अच्छी तरीके से नहीं बनी, तो कम से कम तीन चार मिनट और पकाएंगे।
तो लगभग चार मिनट हो चुका है तो अब चेक कर लेते हैं। ये देखो, हाथ पे ये बिल्कुल अच्छी तरीके से चिपक रही है, लेकिन एक तार की या दो तार की नहीं बनी है। ध्यान रखिएगा, तार की chasni नहीं बनानी है। बस ये बहुत अच्छी तरीके से हाथों पे चिपकने लगे, थोड़ी सी ताकत लगानी पड़े, बस ये समझो कि chasni बन के तैयार हो गई। तो अब chasni बन चुकी है तो गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और बस इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं कम से कम एक घंटे के लिए, ताकि जो chasni है ना वो ठंडी हो जाए। फिलहाल हम इसे चेक कर लेंगे कि chasni कैसी है इस समय। ये देखो एकदम से परफेक्ट है ना। अच्छा ये ठंडी होगी तो और भी ज़्यादा गाढ़ी होगी, तो ध्यान रखिएगा कि इसे बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना कर दें वरना ये जम जाए। बाय the way इसे हम अच्छी तरीके से ठंडा कर लेंगे और उसके बाद निकाल लेंगे एक बोतल में। और फिर क्या छः महीने सात महीने आप डालो, जब भी आपको कोई भी चीज़ में sugar syrup डालनी हो, किसी भी चीज़ में, खासतौर से फालूदा के साथ। हाँ, फालूदा से याद आया, अगर आपको फालूदा की रेसिपी देखनी है kulfi के साथ तो उस रेसिपी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके देखिएगा। फिलहाल हमारा sugar syrup बन गया है तो इसको भर के रख देते हैं एक एयर टाइट कांच की बोतल में। अच्छा, मेरे पास है, आप चाहें तो इसे प्लास्टिक की बोतल में भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कांच की बोतल में थोड़ी सी लाइफ अच्छी रहती है, तो आप भर के रख लीजिएगा जो भी आपके पास बोतल हो। फिलहाल जो प्लास्टिक की बोतल है वो बहुत ज़्यादा बन रही है इस समय, कांच की तो बड़ा मुश्किल से मिल रही है। अगर आपके पास कांच की बोतल है तो उसमें आप भर के रख दो और एकदम से इसे आप एयर टाइट बंद कर दो। तो इसी तरीके से जो चुस्की वाले होते हैं ना, वो ढेर सारी बोतलों में भर के रख लेते हैं। आपने देखा होगा जो गोला वगैरह बनाते हैं, जो बर्फ घिसते हैं और चुस्की की प्लेट लगाते हैं, गोला बनाते हैं, बस वो इसी तरीके से रंग बिरंगा sugar syrup बनाते हैं और उसकी बोतल रख देते हैं सामने। आपको लगता है मस्त बनेगा गोला, वैसे भी बनता है मस्त मस्त गोला। तो अब आप बताओ कि आपने कभी sugar syrup बनाया है? देखो नहीं बनाया हो तो ट्राई करना और बताना कि sugar syrup कैसा बना। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, फ्री की चीज़ें कर लेना।